नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 17 अक्टूबर, दिन मंगलवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तारीखों की हुई घोषणा। बिहार में ओवरलोड बसों का निबंधन होगा रद्द। रेलवे ने यात्रियों को दिया बड़ा तोहफा। अब दिल्ली मुंबई में बैठकर चुन सकेंगे यूपी बिहार के सांसद। आईओसी ने क्रिकेट को दी ओलंपिक खेलों में मंजूरी। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। EMRS ने TGT, PGT, Principal सहित अन्य पदों के लिए आवेदन तिथि किया एक्सटेंड। राष्ट्रीय आदिवासी छात्र शिक्षा समिति की ओर से TGT, hostel warden, principal, non teaching एवं PGT के पदों पर बम्पर भर्ती निकाली है, जिसके लिए आवेदन की अंतिम तिथि 19 अक्टूबर 2023 तक एक्सटेंड कर दिया गया है। ऐसे में वे अभ्यर्थी जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो EMRS की आधिकारिक वेबसाइट emrs.tribal.gov.in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस भर्ती के माध्यम से कुल दस हजार तीन सौ इक्यानवे पदों को भरा जाएगा। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो विभिन्न विषयों के लिए विभिन्न योग्यता निर्धारित की गई है। ऐसे में अभ्यर्थी इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए जारी किए गए नोटिफिकेशन को एक बार जरूर देख लें। इक्यावन शक्तिपीठों में प्रमुख है बड़ी पटन देवी मंदिर। एक शहर में कई गलियों से होते हुए patna में बड़ी पटन देवी मंदिर के पास पहुंचता है। यह मंदिर गुरु गोविंद सिंह की जन्मस्थली प्रसिद्ध सिख गुरुद्वारा हरि मंदिर साहिब के दक्षिण पूर्व में है। यह इक्यावन शक्तिपीठों में से प्रमुख माना जाता है। माना जाता है कि मां सती की दाहिनी जंघा और पाटा और कपड़ा मगध में गिर गया, जिसकी पहचान patna के महाराजगंज और चौक क्षेत्र के रूप में हुई है। इसलिए इन क्षेत्रों में बड़ी पटन देवी और छोटी पटन देवी के दो अलग अलग मंदिर बनाए गए हैं, जिन्हें patna रेलवे जंक्शन के पूर्व में स्थित मां सर्वंतकरी पाटनेश्वरी भी कहा जाता है। एक लोकप्रिय मान्यता है कि जहां यहाँ मां सती का शरीर का अंग गिरा तो तीन देवी महाकाली, महालक्ष्मी और महासरस्वती अस्तित्व में आई, जिनकी मूर्तियां पटन देवी मंदिर में रखी हुई है। एक और मान्यता है कि पटन का नाम सती के पाटा से लिया गया है, जो यहाँ गिर गया और मंदिरों का नाम बड़ी पटन देवी और छोटी पटन देवी रखा गया। मंदिरों का विशेष महत्व है क्योंकि यहाँ तीनों रूप की शक्तियाँ महालक्ष्मी, महासरस्वती और महाकाली पत्थर की प्रतिमाओं के रूप में मौजूद है। महंत विजय शंकर गिरी जी कहते हैं कि हालांकि वैष्णो देवी में तीन देवी हैं, लेकिन वे वहां केवल पिंड रूप में मौजूद है। गर्भ गर्भगृह के अंदर देवी की काले पत्थर की प्रतिमाओं को खड़े मुद्रा में सिंहासन पर रखा जाता है। कोयला diesel से चलने वाली फैक्ट्रियां होंगी बंद। वायु प्रदूषण पर नियंत्रण पाने के लिए बिहार की राजधानी patna में कोयले और diesel से चलने वाली फैक्ट्रियों को बंद किया जाएगा। बता दें कि अब पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के द्वारा नेचुरल गैस से चलने वाली फैक्ट्रियों को ही परमिट दिया जाएगा। मालूम हो कि Bihar state pollution control board के द्वारा कुल 50 फैक्ट्रियों की पहचान की गई है, जहां वर्तमान में diesel और कोयले का इस्तेमाल किया जा रहा। इस बारे में अध्यक्ष डॉक्टर डी के शुक्ला के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि बोर्ड की तरफ से वर्ष 2022 में ही इस संबंध में फैसला लिया गया था। ऐसे में अब इस फैसले के लिए डेढ़ साल बीत चुके हैं, लेकिन फैक्ट्रियों की ओर से इसके लिए कोई अहम कदम नहीं उठाया गया है। वहीं ऐसे में अब अगर फैक्ट्रियां अपने फ्यूल को नेचुरल गैस में कन्वर्ट नहीं करती हैं तो ऐसी यूनिट को बंद करने का निर्देश जारी किया जाएगा। CMNitishkumar ने Janata Darbar में सुनी 117 लोगों की समस्याएं। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा चार देश रत्न मार्ग स्थित मुख्यमंत्री सचिवालय परिसर में आयोजित जनता के दरबार में विभिन्न विभागों से जुड़े कुल 117 लोगों की समस्याएं सुनी और उनका निष्पादन किया गया। बता दें कि इस दौरान एक फरियादी muzaffarpur जिले से पहुंचा, जिसने CMNitishkumar को बताया कि वे महादलित टोला में रहता है, वहां संपर्क पथ नहीं बन पाया है। ऐसे में इसका निर्माण कार्य शीघ्र शुरू किया जाए ताकि आवागमन आसान हो सके। वहीं दूसरे फरियादी ने कहा कि गया शहर में पेयजल आपूर्ति योजना के क्रियान्वयन में बुडको द्वारा अनियमितता बरती गई है, इन कार्यों को पूर्ण कराया जाए। गया जिले से आए रंजीत कुमार ने कहा कि बिहार राज्य फसल योजना के तहत रबी फसल के लिए वर्ष 2020 में आवेदन किया था, लेकिन अब तक सहायता राशि नहीं मिली है। बांका जिले से आए राहुल कुमार सिंह के द्वारा CMNitishkumar को बताया गया कि diesel अनुदान वितरण में अनियमितता के कारण मुझे सहायता राशि नहीं मिली। sitamarhi जिले से आए हरि नारायण पासवान के द्वारा आग्रह करते हुए कहा गया कि मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के लिए सिलेक्शन होने के बाद भी मुझे इसका लाभ नहीं मिल रहा। CMNitishkumar के द्वारा इस तरह की कई शिकायतों को सुना गया और उसका निपटारा करने के लिए संबंधित विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिया गया। बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तारीखों की हुई घोषणा। बीते दिन सोमवार को बिहार विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तारीखों की घोषणा कर दी गई है, जिसके तहत इस बार शीतकालीन सत्र पाँच दिनों का होने वाला है, जिसकी शुरुआत 6 नवंबर से होगी और 10 नवंबर तक चलेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार शीतकालीन सत्र में कई प्रस्ताव को पारित किए जाएंगे और साथ ही कई मुद्दों पर चर्चा भी की जाएगी, जिसमें सबसे मुख्य चर्चा जाति आधारित गणना से जुड़ी होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा भी कहा गया था कि राज्य में आरक्षण का दायरा बढ़ाने के लिए जो भी निर्णय लिया जाएगा वह विधानमंडल में चर्चा के बाद लिया जाएगा। उन्होंने कहा था कि जातीय गणना की रिपोर्ट को सदन में रखने के बाद सभी की राय हम सुनेंगे और उसके बाद सरकार की ओर से कोई निर्णय लिया जाएगा। रेलवे ने यात्रियों को दिया बड़ा तोहफा। दुर्गा पूजा के साथ त्योहारों के सीजन की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे में अब सभी लोग अपने अपने घर आने के लिए टिकट बुक करा रहे हैं। इसी को देखते हुए रेलवे की ओर से यात्रियों को एक बड़ा तोहफा दिया गया है। दरअसल पूर्व मध्य रेलवे के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि रेलवे की ओर से दुर्गा पूजा से लेकर छठ पूजा तक लगभग 102 ट्रेनों का परिचालन किया जाएगा। मालूम हो कि सभी ट्रेनें अलग अलग रूटों पर चलाई जाएंगी, जिससे कि रेल यात्री आसानी से अपने घर पहुंच सकेंगे। बता दें कि लंबी दूरी की ट्रेनों में बुकिंग के लिए मारामारी शुरू हो चुकी है। स्लीपर और एसी क्लास में लंबी लंबी वेटिंग है, जिनका कंफर्म होना मुश्किल हो गया है। मुंबई, पंजाब, चेन्नई जैसे महानगरों से बिहार आने वाली ट्रेनों में लंबी लंबी वेटिंग चल रही है। मालूम हो कि दिल्ली से patna आने वाली राजधानी विक्रमशिला, मगध एक्सप्रेस, गरीब रथ, संपूर्ण क्रांति एक्सप्रेस, ब्रह्मपुत्र मेल में टिकट मिलने की कोई संभावना नहीं है। यही हाल मुंबई से आने वाली ट्रेनों में भी देखा जा रहा।
मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख आई नजदीक। अगर आप भी अपना रोजगार शुरू करना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना के लिए आवेदन करने के लिए अंतिम तारीख नजदीक आ गई है। मालूम हो कि इस योजना के तहत अल्पसंख्यक युवाओं को बिहार सरकार की ओर से स्वरोजगार के लिए 10 लाख रुपए तक की वित्तीय सहायता दी जाती है। ऐसे में जो भी इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं उनके पास आवेदन करने के लिए 20 अक्टूबर 2023 तक का समय है। उसके बाद किया गया आवेदन स्वीकार्य नहीं होगा। मालूम हो कि इस आवेदन के तहत अनुदान के रूप में अधिकतम 5 लाख रुपए और ब्याज ऋण मुक्त राशि के रूप में अधिकतम 5 लाख रुपए दिए जाते हैं। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए website H T T P S colon slash slash state dot Bihar dot G O V dot in slash industries या H T T P S colon slash slash startup dot Bihar dot G O V dot in पर जाएं और जानकारी प्राप्त करें। अब दिल्ली मुंबई में बैठकर चुन सकेंगे यूपी बिहार के सांसद। प्रवासी भी अपना मतदान दे सके, इसको लेकर भारत निर्वाचन आयोग की ओर से तरीका निकाल लिया गया है। दरअसल आयोग की ओर से एक नई वोटिंग मशीन लाई जाने वाली है, जिसका टेस्ट किया जा चुका है। दरअसल आयोग की ओर से आरईवीएम यानी कि रिमोट इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन तैयार की गई है, जो कि मौजूदा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की तरह ही है, बस इसमें कुछ परिवर्तन लाए गए हैं। वहीं इसका इस्तेमाल करने के लिए पूर्व निर्धारित प्रक्रिया के तहत मतदाता को ऑनलाइन या ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, जिसके बाद देश के किसी अन्य हिस्से में रहते हुए लोग भी अपने मूल क्षेत्र के प्रतिनिधि को चुनने के लिए वोट दे पाएंगे। हालांकि अभी यह तय नहीं किया गया है कि यह प्रक्रिया देश में कब लागू होगी। वहीं इसे चालू करने के लिए आयोग को जनप्रतिनिधित्व एक्ट 1950 और उन्नीस सौ इक्यावन, the conduct of election rules उन्नीस सौ इकसठ तथा द रजिस्ट्रेशन इलेक्टर्स रूल्स 1960 में बदलाव करने होंगे और अलग से मतदान केंद्र का निर्माण करना होगा, जिन्हें रिमोट पोलिंग स्टेशन कहा जाएगा। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे विशाल आदित्य सिंह के बारे में। विशाल आदित्य सिंह एक भारतीय अभिनेता और मॉडल हैं जो हिंदी टेलीविजन में काम करते हैं। इन्हें नच बलिए 9 और बिग बॉस 13 जैसे शो में भाग लेने के बाद प्रसिद्धि मिली। विशाल आदित्य सिंह अपने स्कूल और राज्य से क्रिकेट खेलते थे और एक अच्छे क्रिकेट खिलाड़ी थे। The times of India ने इनको most desirable man in television सूची में 2018 में नंबर 13 और 2019 में 17वें और 2020 में 18वें स्थान पर रखा। इसके अलावा विशाल आदित्य सिंह ने कई म्यूजिक वीडियो में भी काम किया है। उन्होंने अपना करियर एक मॉडल के रूप में शुरू किया और कुछ मॉडलिंग असाइनमेंट करने के बाद वह अपने अभिनय करियर को आगे बढ़ाने के लिए मुंबई आ गए। विशाल आदित्य सिंह ने अपने टेलीविजन अभिनय की शुरुआत 2010 में सागर फिल्म्स प्रोडक्शन के महुआ टीवी पर एक भोजपुरी धारावाहिक जय जय शिवशंकर में मुख्य कलाकार अवधेश ठाकुर के रूप में की। उनकी पहली हिंदी टीवी भूमिका 2011 में ऐतिहासिक नाटक चंद्रगुप्त मौर्य में थी, जिसमें वह शशांक के रूप में दिखाई दिए, जिन्हें उनसे प्रसिद्धि मिली।
इसरो अध्यक्ष एस सोमनाथ ने बताई आगे की योजना। बीते दिन इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ के द्वारा मीडिया से बातचीत करते हुए आगे के मिशन को लेकर जानकारी देते हुए बताया गया कि अंतरिक्ष एजेंसी के द्वारा पृथ्वी की जलवायु और मौसम की स्थिति का अध्ययन करने के लिए मिशन शुरू करने की योजना तैयार की गई है। इसके अलावा इसरो के द्वारा संचार और रिमोट सेंसिंग उपग्रहों सहित नियमित वैज्ञानिक मिशनों पर भी काम किया जा रहा। इसके साथ ही उन्होंने गगनयान कार्यक्रम की जानकारी देते हुए बताया कि टीवीडी एक परीक्षण उड़ान इक्कीस अक्टूबर को निर्धारित है। वहीं आगे के मिशन को लेकर उन्होंने जानकारी देते हुए बताया कि हमारे पास अन्वेषण मिशन है, हमारी मंगल, शुक्र और फिर कभी चंद्रमा पर जाने की योजना है। हमारे पास पृथ्वी की जलवायु और मौसम को देखने के लिए भी कार्यक्रम है। वहाँ बहुत सारी चीजें हैं और हम यह सब करने में बहुत व्यस्त हैं। बिहार में ओवरलोड बसों का निबंधन होगा रद्द। समीक्षा बैठक के बाद परिवहन विभाग की ओर से राज्य के सभी जिलों को निर्देश जारी करते हुए कहा गया है कि सीट से अधिक यात्री बैठाने या स्कूल बसों में बच्चों के बैठाने के कारण बार बार जुर्माना देने वाले बसों का निबंधन रद्द कर दिया जाएगा। दरअसल समीक्षा बैठक में रिपोर्ट से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि ओवरलोडिंग होने की वजह से सड़क दुर्घटना होने का खतरा अधिक रहता है। इसी को देखते हुए विभाग की ओर से यह निर्देश जारी किया गया है। वहीं अब इस बारे में विभाग की ओर से सभी स्कूलों के प्राचार्य को भी निर्देश भेजा जाएगा ताकि स्कूल बसों में बच्चों का सफर सुरक्षित हो सके। मालूम हो कि राज्य भर में बस मालिकों और परिवहन विभाग, यातायात पुलिस और स्थानीय पुलिस की मदद से यात्री और स्कूल बसों में ओवरलोडिंग किया जा रहा है। saharsa में तीन दिवसीय उग्रतारा सांस्कृतिक महोत्सव में पहुंचेंगे कई बॉलीवुड सितारे। बिहार के saharsa जिले में तीन दिवसीय उग्रतारा सांस्कृतिक महोत्सव की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें बॉलीवुड के कई प्रसिद्ध कलाकार और बॉलीवुड हस्तियां शामिल होने वाले हैं। बता दें कि बीते दिन कार्यक्रम के पहले दिन क्षेत्रीय कलाकारों के साथ साथ प्रसिद्ध गायक अल्ताफ हुसैन का कार्यक्रम आयोजन किया गया। वहीं आज कार्यक्रम के दूसरे दिन मिथिलांचल के प्रसिद्ध कलाकार और इंडियन आइडल स्तर सिंगर श्रेयसी चक्रवर्ती, सारे गामापा के मनीष मयूर, प्लेबैक सिंगर पूजा वसुंधरा, सृष्टि और अनुष्का टीम द्वारा प्रस्तुति की जाएगी। और कार्यक्रम के तीसरे दिन यानी कि कल क्षेत्रीय कलाकारों के अलावे बॉलीवुड के साइन कलाकार जॉय मुखर्जी की प्रस्तुति होगी। प्रदेश में सुबह सुबह धुंध छाए रहने की संभावना। बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदल रहा है। बदलते हालात के बीच में अब प्रदेश में ठंड की दस्तक शुरू हो गई है। प्रदेश में अब सुबह सुबह लोगों को हल्की हल्की ठंड लगने लगी है। उत्तर, दक्षिण, पश्चिम और दक्षिण बिहार में कुछ स्थानों पर छिटपुट बारिश का अनुमान लगाया गया है। सोमवार को राजधानी patna व कुछ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी दर्ज की गई। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार प्रदेश की हवा में नमी बढ़ेगी। सुबह और शाम को लोगों को हल्की सिहरन जैसी स्थिति देखने को मिलेगी। हालांकि राजधानी patna के साथ ही प्रदेश का मौसम शुष्क बना रहेगा। दिन में लोगों को धूप से परेशानी हो सकती है, लेकिन सुबह और शाम में उन्हें हल्की ठंड का एहसास होगा। हालांकि 17 अक्टूबर और 18 अक्टूबर को लेकर जारी अपडेट में यह बताया गया है कि मौसम का मिजाज पूरी तरह से शुष्क बना रहेगा। यह स्थिति अगले एक सप्ताह तक रहने की संभावना है।
रावण वध पर गांधी मैदान के खुले रहेंगे सभी गेट। दशहरा के दिन रावण वध कार्यक्रम के दौरान गांधी मैदान के सभी गेट खुले रहेंगे और साथ ही मैदान को चार सेक्टर में बांटकर उसकी निगरानी इक्यानवे सीसीटीवी कैमरे से की जाएगी। बता दें कि पुलिस कार्यालय परिसर स्थित integrated command and control centre से गतिविधियों पर नजर रखी जाएगी। गांधी मैदान और उसके चारों ओर प्रकाश की उत्कृष्ट व्यवस्था चौंतीस प्रकाश मीनारों से एक सौ छत्तीस एलईडी मेटल लाइट, एक सौ बारह पोल लाइट और पंद्रह हाई माइस्ट लाइट से की जाएगी। वहीं इसके अलावा मैदान और कारगिल चौक पर दंडाधिकारियों और पुलिस अधिकारियों की तैनाती की जाएगी। गांधी मैदान से सटे हो रहे मेट्रो कार्य को ध्यान में रखते हुए भीड़ नियंत्रण और यातायात प्रबंधन पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। वहीं आयोजन स्थल के आसपास बिजली तार को सुव्यवस्थित करने और प्रकाश की सुदृढ़ व्यवस्था रखने का भी निर्देश दिया गया है। इसके अलावा मैदान का समतलीकरण कराने, घास की कटाई, पेड़ों की छटाई और गड्ढों को भरवाने का भी निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस बार भी गांधी मैदान में सत्तर फीट का रावण, पैंसठ फीट का मेघनाथ और साठ फीट का कुंभकर्ण का पुतला बिहार के कारीगर द्वारा बनवाया जा रहा। patna पुलिस ने ऑपरेशन मुस्कान के तहत लोगों को मोबाइल किए वापस। बिहार में पुलिस मुख्यालय के आदेश पर ऑपरेशन मुस्कान की शुरुआत की गई थी, जिसके तहत लोगों को उनके चोरी हुए या गुम हुए मोबाइल को उन तक पहुंचाया जाता है। मालूम हो कि इस योजना के तहत अब तक पुलिस के द्वारा एक करोड़ से ज्यादा का मोबाइल बरामद कर के उनके मालिकों तक पहुंचाया जा चुका है। इसी कड़ी में अब एक बार फिर से सेंट्रल एसपी के नेतृत्व में ऑपरेशन मुस्कान के तहत लगभग 40 लाख के 200 मोबाइल को रिकवर कर उसके असल मालिक तक पहुंचाया गया है। बता दें कि इस बात की जानकारी patna सेंट्रल एसपी वैभव शर्मा के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि ऑपरेशन मुस्कान पुलिस के द्वारा एक मुहिम के तौर पर चलाया जा रहा और आगे भी इस मामले में कार्रवाई करते हुए मोबाइल को रिकवर कर उसके असल मालिक के पास पहुंचाने का काम किया जाएगा। लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की टीम की बड़ी बैठक। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर एक तरफ जहां सभी पार्टियों की ओर से अपनी अपनी तैयारियां शुरू कर दी गई हैं, तो वहीं दूसरी ओर अब इस तैयारी में चुनाव आयोग भी जुट चुका है। मालूम हो कि आयोग की टीम लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर राज्य के 15 जिलों के डीएम के साथ बैठक कर रही है, जिसके पहले चरण के तहत बीते दिन आयोग के द्वारा भागलपुर, बांका, munger, बेगूसराय, khagaria, jamui, sheikhpura, lakhisarai, saharsa, madhepura, supaul, अररिया, kishanganj, purnea और katihar जिले के डीएम से जानकारी ली गई। वहीं दूसरे चरण के तहत 27 अक्टूबर को बैठक होने वाली है, जो कि बिहार की राजधानी patna में होगी। वहीं सबके अलावा चुनाव आयोग के ऐप के उपयोग की जानकारी के लिए जागरूकता अभियान चलाने का भी निर्देश दिया गया है। तेजस्वी यादव को अदालत ने विदेश जाने की दी इजाजत। नौकरी के बदले जमीन लेने के मामले में बीते दिन दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट के द्वारा बिहार के उप मुख्यमंत्री और राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के छोटे बेटे तेजस्वी यादव को बड़ी राहत दी गई है। दरअसल कोर्ट की ओर से तेजस्वी यादव को विदेश जाने की अनुमति दे दी गई है। बता दें कि बीते दिन उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा कोर्ट से 24 अक्टूबर से 1 नवंबर तक सरकारी काम के लिए विदेश जाने की अनुमति मांगी गई थी और पासपोर्ट रिलीज करने की अर्जी लगाई गई थी, जिसको स्वीकार करते हुए कोर्ट के द्वारा तेजस्वी यादव के पासपोर्ट को रिलीज करने का आदेश दे दिया गया और साथ ही सरकारी दौरे पर विदेश जाने की भी इजाजत दे दी गई है। ऐसे में अब तेजस्वी यादव 24 अक्टूबर से 1 नवंबर तक विदेश यात्रा पर जापान जा सकेंगे। बढ़ते अपराध पर सम्राट चौधरी का बयान। बिहार में बढ़ते अपराध और भ्रष्टाचार के मामलों को लेकर बीते दिन बिहार बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा भाजपा प्रदेश कार्यालय में आयोजित मिलन समारोह में सभी को संबोधित करते हुए कहा गया कि बीजेपी की सरकार ही देश और राज्य में भ्रष्टाचार और अपराध के खिलाफ काम कर सकती है। उन्होंने कहा कि वर्ष 2025 में बिहार में बीजेपी की सरकार बनने के बाद अपराधी या तो नेपाल में दिखेगा या फिर गया में उसका पिंडदान करने का काम किया जाएगा। बिहार को अपराध मुक्त बनाकर सुशासन स्थापित करना है। उन्होंने कहा कि जनसंघ ने कर्पूरी ठाकुर को दो दो बार बिहार का मुख्यमंत्री बनाया। 1990 में बीजेपी ने लालू प्रसाद को बिहार के मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठाया ताकि बिहार में सुशासन स्थापित हो, लेकिन लालू प्रसाद दूसरे रास्ते पर चले गए। बिहार भाजपा ने नीतीश कुमार को पांच बार सीएम बनाने का काम किया, लेकिन नीतीश ने बीजेपी के साथ विश्वासघात किया। उन्होंने कहा कि 2024 में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश में सरकार बनाएंगे और 2025 में बीजेपी का ही कोई कार्यकर्ता बिहार की गद्दी पर बैठेगा। जेडीयू ने पीएम मोदी के जाति पर उठाए सवाल। बीते दिन जेडीयू प्रवक्ता नीरज कुमार के द्वारा पार्टी कार्यालय में प्रेस कॉन्फ्रेंस में प्रधानमंत्री मोदी की जाति पर निशाना साधते हुए कहा गया कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के कन्नौज में अपने को अति पिछड़ा कहा था, जबकि गुजरात में अति पिछड़ा का वर्गीकरण ही नहीं हुआ, तो पीएम मोदी ने कैसे अपने आप को अति पिछड़ा बताया। उन्होंने कहा कि जिसका साक्षरता दर कम रहेगा अगड़ा और जिसका साक्षरता दर अधिक रहेगा वह पिछड़ा कैसे रहेगा। मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से पूछना चाहता हूं कि आखिर कौन सी रिपोर्ट थी जिसके आधार पर आपने मोध और घांची जाति को पिछड़ा जाति में रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। अगर उनमें हिम्मत है तो वो मेरे आरोपों को गलत बताकर दिखाएं। इसके साथ ही उन्होंने चुनौती देते हुए कहा कि या तो मेरे खिलाफ कानूनी कार्रवाई करवाएं या फिर जातीय जनगणना का करवा ले, उससे दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। आईओसी ने क्रिकेट को दी ओलंपिक खेलों में मंजूरी। वर्ष 2028 में लॉस एंजलिस में होने वाले ओलंपिक खेलों में अब क्रिकेट को भी आधिकारिक तौर पर मंजूरी दे दी गई है। बता दें कि इसी के साथ अब एक बार फिर से 128 सालों के बाद ओलंपिक में क्रिकेट की चमक दिखाई देने वाली है। वहीं इसको लेकर आईओसी मेंबर नीता एम अंबानी के द्वारा कहा गया है कि क्रिकेट को ओलंपिक खेलों में शामिल करना एक स्वागत योग्य कदम है। इस फैसले से दुनिया में ओलंपिक आंदोलन को लेकर लिए गए नई रुचि और कई नए असर पैदा होंगे। उन्होंने कहा कि विश्व स्तर पर क्रिकेट सबसे अधिक पसंद किए जाने वाले खेलों में से एक है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वर्ष 2028 में होने वाले ओलंपिक में क्रिकेट टी ट्वेंटी प्रारूप में खेला जाएगा। वहीं इस पर बीसीसीआई सचिव जय शाह के द्वारा ट्वीट कर कहा गया है कि ऐतिहासिक समाचार क्रिकेट 2028 में ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में शानदार वापसी करने के लिए पूरी तरह तैयार है।
जो इस खेल के लिए एक महत्वपूर्ण क्षण है। अपनी पिछली उपस्थिति के 128 साल बाद यह बहाली न केवल क्रिकेट की समृद्ध विरासत का जश्न मनाती है, बल्कि वैश्विक मंच पर खेल के लिए नए क्षितिज भी खोलती है। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। कलकत्ता बंदरगाह को अठारह सौ सत्तर में एक संवैधानिक निकाय प्रबंधन के तहत लाया गया। मदर टेरेसा को उन्नीस सौ उन्यासी में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया। न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री क्लार्क 2004 में भारत पहुंची। गुआंतानामो बे बंदीगृह में अमेरिकी सैनिकों द्वारा बंदियों को अमानवीय यातनाएं दिए जाने का रहस्योद्घाटन हुआ। एकाधिकार व प्रतिबंधित व्यापार आयोग ने 2008 में निजी एयरलाइंस किंगफिशर और जेट एयरवेज के गठबंधन की जांच के आदेश किए। अलीगढ़ ओरिएंटल कॉलेज के संस्थापक सर सैयद अहमद खान का जन्म 1817 में हुआ। भारतीय ईसाई महिला संत सिस्टर यूफ्रासिया का जन्म 1877 में हुआ। स्वतंत्रता सेनानी सारंगधर दास का जन्म अठारह सौ सत्तासी में हुआ। हिंदी के प्रसिद्ध साहित्यकार दूधनाथ सिंह का जन्म 1936 में हुआ। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान अनिल कुंबले का जन्म 1970 में हुआ। हिंदी फिल्मों के प्रसिद्ध भारतीय अभिनेत्री स्मिता पाटिल का जन्म 1955 में हुआ। हिंदू धार्मिक नेता जो अत्यधिक व्यक्तिगत और काव्यात्मक ढंग के व्यवहारिक वेदांत को पढ़ाने के लिए विख्यात स्वामी राम तीर्थ का निधन 1906 में हुआ। वायरल में आज हम बात करेंगे सीमा सुरक्षा बल के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे सीमा सुरक्षा बल के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि शिलोंग टाइम्स का दावा है कि सीमा सुरक्षा बल ने अवैध रूप से एक लाख रुपए मूल्य की चीनी की कई बोरियां जब्त की और उन्हें दुकानदारों को बेच दिया। पीआईबी ने अपने ट्वीट में आगे लिखा है कि यह दावा फर्जी है। बीएसएफ इंडिया के द्वारा चीनी की जब्त की गई बोरियों को उचित जब्ती ज्ञापन पर सीमा शुल्क कार्यालय बारसोरा को सौंप दिया गया है। जीमेल पर इन स्टेप्स को फॉलो कर खाली करें स्पेस। जीमेल का इस्तेमाल हम खास तौर पर आधिकारिक मेल भेजने के लिए करते हैं। गूगल अपनी ड्राइव, जीमेल और अन्य पर फाइलों को सहेजने के लिए 15 जीबी मुफ्त स्टोरेज डाटा देता है। ये स्टोरेज फुल हो जाने पर आपको काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। ऐसे में आप या तो स्टोरेज बढ़ाने के लिए स्टोरेज प्लान खरीद सकते हैं या फाइल्स को डिलीट कर सकते हैं। अगर आप फाइल्स को डिलीट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। इसके लिए सबसे पहले अपने पीसी या मोबाइल डिवाइस पर किसी भी ब्राउजर में जीमेल खोलें। अब उस इनबॉक्स, सोशल, स्पैम फोल्डर या फोल्डर में जाएं जिससे आप ईमेल डिलीट करना चाहते हैं। फिर ऊपरी बाएं तरफ के डाउन एरो पर क्लिक करें। अब उन मैसेज का चयन करें जिन्हें आप हटाना चाहते हैं या चेक बॉक्स पर क्लिक करके सभी मैसेज का चयन करें। अब डिलीट पर क्लिक करें। मैसेज को ट्रैश फोल्डर में भेज दिया जाएगा। महिला सम्मान बचत पत्र योजना का लाभ लेने में बिहार फिसड्डी। महिलाओं को आर्थिक रूप से सशक्त बनाया जा सके इसके लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की केंद्र सरकार के द्वारा इस वित्तीय वर्ष महिलाओं के लिए एक योजना लाई गई थी, जिसका नाम महिला सम्मान बचत पत्र योजना है। बता दें कि इस योजना का लाभ उठाने में बिहार सबसे पीछे है, वहीं इस योजना का लाभ उठाने में सबसे आगे महाराष्ट्र है। ऐसे में अब महिला इस योजना का लाभ उठा सके, इसलिए डाक विभाग के द्वारा अब जागरूकता अभियान चलाया जाएगा और इस योजना से महिलाओं को जोड़ने का काम किया जाएगा। बता दें कि डाक विभाग के द्वारा जारी किए गए आंकड़े से यह जानकारी निकलकर सामने आई है कि अप्रैल माह से सितंबर माह तक बिहार डाक सर्किल अंतर्गत आने वाले डाकघरों में मात्र छह हजार पाँच सौ इकहत्तर खाते ही खोले गए हैं। मालूम हो कि इस योजना के तहत महिला अपना खाता खुलवा सकती हैं। इस योजना पर सात दशमलव पाँच प्रतिशत प्रतिवर्ष के दर से ब्याज दिया जाता है। इस लघु बचत योजना को मार्च दो हज़ार पच्चीस तक निवेश के लिए दो साल की अवधि के लिए उपलब्ध कराया गया है। vaishali, बेगूसराय और बिहार शरीफ में बनेंगे तीन नए पावर सब स्टेशन। बिहार में निर्बाध और गुणवत्तापूर्ण बिजली उपलब्ध करवाने के लिए vaishali, बेगूसराय और बिहार शरीफ में तीन नए पावर सब स्टेशन का निर्माण किया जाएगा, जिस पर करीब सैंतीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। इन तीन नए पावर सब स्टेशन में 10 एमवीए क्षमता के दो दो पावर ट्रांसफार्मर स्थापित किए जाएंगे। वहीं इसके अलावा आधा दर्जन जिलों में नवनिर्मित ग्रिडों से पावर सब स्टेशनों को जोड़ने पर छियालीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। बता दें कि इसको लेकर बिजली आपूर्ति कंपनी की ओर से मंजूरी दे दी गई है। बिजली कंपनी के मुताबिक बिहार शरीफ के सुपर ग्रिड कैंपस में चौदह दशमलव सात तीन करोड़ रुपए की लागत से पावर सब स्टेशन स्थापित किया जाएगा, तो वहीं vaishali में दस दशमलव शून्य तीन दो करोड़ रुपए की लागत से और बेगूसराय में ग्यारह दशमलव नौ आठ करोड़ रुपए की लागत से नए पावर सब स्टेशन की स्थापना की जाएगी। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दारोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किसे लॉरियंस के एम्बेसडर के रूप में सम्मानित किया गया है? Option A Mary Kom, option B Neeraj Chopra, option C Geeta Phogat, option D Virat Kohli. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नीरज चोपड़ा। अगला सवाल, हाल ही में आरबीआई ने किस पेमेंट बैंक पर पाँच दशमलव चार करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? Option A Paytm, option B Google Pay, option C PhonePe, option D इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए पेटीएम। अगला सवाल, हाल ही में जारी ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? ऑप्शन ए अस्सीवां, ऑप्शन बी उन्नासीवां, ऑप्शन सी एक सौ ग्यारहवां, ऑप्शन डी एक सौ पंद्रहवां।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी एक सौ ग्यारहवां। अगला सवाल, हाल ही में किस राज्य में शिक्षकों को टेस्ट के माध्यम से सरकारी कर्मचारी का दर्जा दिया जाएगा? Option A Bihar, option B Uttar Pradesh, option C Jharkhand, option D Kolkata. इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए बिहार। अगला सवाल, बिहार में कितने मंडल हैं? ऑप्शन ए पांच, ऑप्शन बी सात, ऑप्शन सी नौ, ऑप्शन डी ग्यारह। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी नौ। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने पंजाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था, जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है। उनके नाम है विपिन शाह, पार्वती रॉय, शशिकांत रोहित, रंजू देवी, उमेश ऋषिदेव, राजीव कुमार, पंकज कुमार दास, जैसिका गुप्ता, गोपाल भगत, संजीत कुमार, सौरभ कुमार, सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद अफजल मंसूरी, प्रहलाद कुमार। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार शीतकालीन सत्र में विपक्ष को किन किन मुद्दों पर सरकार को घेरना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।